हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप इस अच्छे होंगे, आप हेल्दी होंगे और अपने घर पर ही इंजॉय कर रहे होंगे, क्योंकि कोरोना के सेकेंड वेव में बाहर निकलना कोई ज़रूरी नहीं है। दोस्तों, क्लास एट के सब्जेक्ट सोशल साइंस में आप तो जानते ही हैं कि NCERT बुक्स के अलावा बहुत सारी प्राइवेट पब्लिकेशन की बुक्स भी चलती हैं। उन्हीं में से एक प्राइवेट पब्लिकेशन का नाम है New Longman Vista. तो New Longman Vistas की जो बुक है क्लास एट की, उसके लगभग सभी चैप्टर्स का मैंने एक्सप्लेनेशन कर दिया है और मेरे यूट्यूब चैनल पे वो सारे वीडियोस अप, अपलोडेड भी हैं, जिनको वहाँ से देखना है वो जा कर के वहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद Class 7 का नंबर आता है। तो आज मैं Class 7 के New Longman Vistas book से ही Chapter 1 को आपके सामने एक्सप्लेन करूँगा और ना केवल Chapter 1 को एक्सप्लेन करूँगा बल्कि साथ ही साथ उसमें जो exercise हैं उनको भी मैं इसमें solved कराने वाला हूँ। तो आज से और अभी से चैप्ट, Chapter 1 और Class 7 की जो बुक है New Longman Vistas, उसके एक एक चैप्टर्स को मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा और वो सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट बना करके मैं अपने यूट्यूब चैनल पे भी डाल दूंगा, जिसे लगभग जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो परेशान रहते हैं, हैरान रहते हैं, जिनको अच्छा एक्सप्लेनेशन, गुड एक्सप्लेनेशन नहीं मिल पाता है, तो उनसे मेरा, उन सबसे, उन सभी स्टूडेंट से मेरा प्रॉमिस है कि आप एक बार इस video को देखिए, आपकी जो भी कंप्लेंट्स हैं, जो भी शिकायतें हैं, जो भी आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग है, वो सारी क्लियर हो जाएंगी। पूरा एकदम डिटेल में मैं इसको समझाने वाला हूँ। बिना देर किए एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। तो Chapter 1 के स्टार्टिंग में जो पैराग्राफ दिया है उसमें ये बताने का ट्राई किया गया है कि Medieval period जो आपका होता है history का, history के 3 पीरियड्स होते हैं। सबसे फर्स्ट आपका एंशिएंट history होता है, इसमें पुरानी बातों को पढ़ते हैं, जिसमें इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेकर के और सेवन, सेवेंथ या एट्थ, सेवेंथ या एट्थ सेंचुरी तक उसमें पढ़ना होता है। उसके बाद से आपका स्टार्ट होता है Medieval period, जिसमें 800 से लेकर के और लगभग 1200 या 1300 तक के टाइम की बातों को हम पढ़ते हैं, ठीक है। और 1300 से लेके जो 1600 ईयर तक का जो टाइम है उसको लेट Medieval period कहा जाता है। और 800 से लेकर के जो 1200 तक का टाइम है उसको अर्ली Medieval period कहा जाता है। अब जो अर्ली Medieval period है उसमें हम मेनली पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूट, चोल और राजपूत किंग के बारे में, वो उनके डायनेस्टी के बारे में, उनके वंशजों के बारे में हम पढ़ेंगे। और लेट Medieval period में जो तुर्क अटैक हुए, जो मुग़ल अटैक हुए, या जो दिल्ली सल्तनत बनी है, या जो उसके सुल्तान हुए, जो अफ़गानी अटैक हुए, उनके बारे में हम 1300 से लेकर के और 1600 तक की जो भी इंसिडेंट हैं उनके बारे में हम इस लेट Medieval period में पढ़ते हैं।
नेक्स्ट हेडिंग जो है आपकी changing names of regions in India, उसमें क्या बताया है आइए उसको भी समझ लेते हैं। उसमें यह कहा गया है कि आज जो आपकी कंट्री का नाम है वो India है या तो भारत है। तो आपके कॉन्स्टिट्यूशन में यही दो नाम आपको दिखाई देंगे, या कोई भी गवर्नमेंट काम में या कोई भी ऑफिशियल काम में हम जब अपने हम अपने नेशन का, अपने देश का जो नाम यूज़ करते हैं या तो हम भारत लिखते हैं या तो हम India लिखते हैं। लेकिन भारत या India होने से पहले भारत तो प्राचीन नाम था, पुराना नाम था, लेकिन India नया नाम था, ठीक है। उससे पहले भी India को, भारत को बहुत सारे नामों से बुलाया जाता था, जिनमें से एक नाम आपका हिंदुस्तान था। जब तुर्क और मुग़ल India में आए तो उन्होंने इसका नाम हिंदुस्तान रखा। उससे पहले इस कंट्री को जम्बूद्वीप या आर्यावर्त भी कहा जाता था। आर्यावर्त का मतलब आर्यों का देश, ठीक है। उसके बाद इसमें बताया गया है कि जो भारत नाम पड़ा इस कंट्री का, वो एक भरत नाम के राजा थे जो कि दुष्यंत के लड़के थे। वो एक लीजेंडरी रूलर थे और जिनका जो उल्लेख है, जिनका जो मेंशन है, वो महाभारत में इनके नाम का हमें उल्लेख मिलता है, वहाँ पे इनको पढ़ा जा सकता है। तो उनके नेम पे इस कंट्री का नाम भारत पड़ा था। उसके बाद से जो इसका India नाम है उसके बारे में भी यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है कि हेरोडोटस, जो कि एक बहुत ही फेमस ग्रीक हिस्टोरियन हैं, उन्होंने अपनी बुक में इस बात का उल्लेख किया है, जिक्र किया है कि जो यूनानी लोग यानी ग्रीक लोग जो हुआ करते थे वो सिंधु जो रिवर थी उसको इंडस कहा करते थे, ठीक है, और सिंध को इंड कहा करते थे। तो उसी इंड से India नाम के वर्ड की उत्पत्ति हुई, यानी वो वर्ड निकल के निकल करके आया, ठीक है। संस्कृत में इंडस रिवर को सिंधु कहते हैं और फारसी जो लोग थे, जो फारस से आते थे, पर्सियन लोग थे, वो सौ को ह कहा करते थे, सौ को ह कहते थे, तो वो सिंधु को हिंदू कहते थे। तो उसी हिंदू से आपका वर्ड निकला हिंदुस्तान, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। और जितने भी यहाँ दिल्ली के सुल्तान हुए या मुग़ल बादशाह हुए, उन सभी ने इस कंट्री का नाम हिंदुस्तान ही रखा और हिंदुस्तान कह के ही बुलाया। और इसका एग्जाम्पल हमें कहाँ मिलता है, तो मिन्हाज अस सिराज, ये एक प्रकार के राइटर हुआ करते थे मुग़ल के टाइम में। तो उन्होंने अपनी बुक में इस बात का जिक्र किया था, मेंशन किया था कि हिंदुस्तान जो आपका एरिया था वो पूरा पंजाब था, पूरा हरियाणा था, और गंगा और यमुना इन दो रिवर्स के बीच में जो ज़मीन थी, ठीक है, गंगा और यमुना के बीच की जो ज़मीन थी, जो एरिया था, पंजाब और हरियाणा को मिला करके, उसके साथ में दिल्ली भी था, को मिला करके हिंदुस्तान बोला जाता था।
और हिंदुस्तान शब्द का यूज़ बाबर भी अपने समय में किया करता था। इसलिए इंडिया के ये जो दो नाम थे, हिंदुस्तान और भारत, ये इंडिया के साथ साथ ही यूज़ किए गए, बोले गए। और जब तक ब्रिटिश इंडिया में नहीं आए थे तब तक हिंदुस्तान नाम ही बहुत ज़ोर शोर से चला करता था। लेकिन जब से ब्रिटिश इंडिया में आए तो धीरे धीरे हिंदुस्तान जो नाम था, इसका जो फैशन था, इसका जो प्रचलन था वो कम हो गया और इंडिया नाम अधिक रूप से जो है कि इसको टेस्टिफाई किया गया, अधिक रूप से इसको एडवर्टाइज़ किया गया। भारत नाम तो पहले से ही था। अब नेक्स्ट जो आपकी हेडिंग है वो आपका है Sources of Medieval period. यानी कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो भी बातें आपको ऊपर बताई गई हैं, जो भी फैक्ट ऊपर रखे गए हैं, उन फैक्ट के बारे में या उन इंफॉर्मेशन के बारे में हमें सोर्सेस कहाँ से मिलता है, कौन से ऐसे सोर्सेस हैं जहाँ से हमें ये सब बातें जानने को मिली। आखिर में किसी न किसी सोर्स से ये बातें ड्रॉ की गई होंगी, निकाली गई होंगी, तभी तो आज हमको बुक के रूप में बातें पढ़ने को मिल रही हैं। अगर ये बातें कहीं लिखी नहीं गई थी, कहीं बोली नहीं गई थी, कहीं बताई नहीं गई थी, तो हमारे सामने इतनी सारी इन्फॉर्मेशन इस मैटर पे कैसे आ गई। तो हम यही चीज़ यहाँ पे जानने का एफर्ट करेंगे कि ऐसे कौन से सोर्सेस हैं, in sources means information of sources, ठीक है, ऐसे कौन से सोर्सेस हैं जहाँ से हमें Medieval period के बारे में इंफॉर्मेशन मिलता है। तो उनमें आपका सबसे पहले आता है लिटरेरी सोर्सेज। अब लिटरेरी सोर्सेज में क्या बता रहे हैं उसको आप ध्यान से सुनेंगे। यहाँ आपको बताया जा रहा है कि पेपर जो आपका था, जो कागज़ जिसे आप कहते हैं, पेपर जिसे कहते हैं, वो हंड्रेड बी सी ई यानी जीसस क्राइस्ट के बर्थडे के हंड्रेड ईयर पहले ही चाइना वालों ने इसको इन्वेंट कर लिया था। लेकिन चाइना में ही इसका यूज़ होता था। जब मार्को पोलो नाम का इटली का ट्रैवलर, आपकी बुक में इस बात का जिक्र नहीं है, मैं बता रहा हूँ आपको, मार्को पोलो नाम का इटली का जो ट्रैवलर था, जब वो चाइना गया तो उसे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी, तो उसने इसको वहाँ पे ऑपरेट करना सीखा, इसके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ली। और जब अपने कंट्री इटली गया तो वहाँ जाकर इन सब चीज़ों को बताया। तो धीरे धीरे इटली वालों ने प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंट कर लिया। कागज़ तो उनके पास पहले से ही हो गया था, उसके बाद उन्होंने प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंट कर लिया। और जब प्रिंटिंग प्रेस बन गया, उसका जब इन्वेंट कर लिया गया, तो जितनी किताबें थीं जो आज आप किताबों के रूप में जो पाते हैं, तो धीरे धीरे जो भी हाथों से लिखा हुआ, पत्ते पर लिखा हुआ या कपड़े पर लिखा हुआ जो भी चीज़ें थी, वो बुक्स के रूप में बनने लगी। और प्रिंटिंग प्रेस से जो छपता था, जो प्रिंट होता था, वो बुक्स देखने में अच्छी होती थी, मजबूत होती थी। और उनकी जो इंक होती थी या जो उनके अल्फ़ाबेट या लेटर होते थे वो बहुत सुंदर होते थे। और ऐसी बुक, ऐसी बुक्स बहुत दिनों तक चलती थी, बहुत दिनों तक टिकी रहती थी।
उसके बाद से सिक्सटीन सेंचुरी में जब पोर्टुगीज़ यानी कि पुर्तगाली लोग India में आए और उन्होंने उन्होंने जब गोवा पे कब्जा कर लिया तो सबसे पहले पोर्टुगीज़ ने ही India में प्रिंटिंग प्रेस खोला। और जब India में प्रिंटिंग प्रेस खोला तो सिक्सटीन सेंचुरी से India में बुक्स छपने का सिलसिला शुरू हुआ। ठीक है, लेकिन बुक्स छपने का सिलसिला जब शुरू हुआ तो सबसे पहली बुक जो India में छापी गई, India में प्रिंट की गई, वो कोई इंडियन रिलीजन की बुक नहीं थी, वो बाइबल थी। क्योंकि उस समय तक जो क्रिश्चियन मिशनरीज थीं उनका टारगेट था कि India में क्रिश्चियनिटी का, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ईसाई बनाया जाए। इसके लिए अधिक से अधिक मात्रा में बाइबल छपने लगी और उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाने लगा। उसके बाद यहाँ बताया जा रहा है कि जब से प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंशन हो गया तब से तो भाई बुक वगैरह प्रिंट करना आसान हो गया, लेकिन जब ये टेक्नोलॉजी नहीं थी और हम बहुत पुराने टाइम में चले जाएं तो उस टाइम क्या व्यवस्था थी, क्या अरेंजमेंट था। तो उस टाइम कुछ पेड़ होते थे जिनकी पत्तियां जो होती थी बहुत ब्रॉड हुआ करती थी, बहुत चौड़ी पत्तियां हुआ करती थी। उनमें से एक ट्री का नाम है Bhoj, B H O J, Bhoj tree. ठीक है, तो उनके जो लीव होते थे, जो पत्ते होते थे, वो बहुत चौड़े चौड़े होते थे, तो उन पत्तों पर ही लिखा जाता था। तो उन पत्तों पर जब लिखा जाता था तो उनको भोजपत्र कहा जाता था। ठीक है, और उसके बाद से तांबे के तांबे के जो प्लेट होते थे, ठीक है, स्क्वायर में तांबे के प्लेट होते थे, उन तांबों के प्लेटों पर लिखा जाता था, जिनको ताम्रपत्र कहा जाता था। ठीक है, और कपड़ों पर भी लिखा जाता था। उसके बाद से तो ये जो चीज़ें होती थीं वो कुछ दिन तक टिकती थीं। अब तांबा तो टिक जाता था, लेकिन जो कपड़ा वगैरह होता था वो डिस्ट्रॉय हो जाता था। और जब हमारे यहाँ ट्वेल्व हंड्रेड या थर्टीन हंड्रेड सेंचुरी के आसपास तुर्कों ने या मुग़लों ने जब अटैक किया तो हमारे धर्म की जितनी भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थीं उनको तो इस्लाम से मतलब था। उनके हिसाब से तो सिवाय अल्लाह के यहाँ कोई दूसरा रिलीजन महान नहीं है। तो उनको यहाँ पे इस्लाम इस्लाम यानी मुस्लिम धर्म का प्रचार प्रसार करना था, बढ़ाना था। तो उन्होंने हमारे मंदिरों को तोड़ दिया और जो भी हमारी धार्मिक रिलीजियस जो बुक्स थी, ठीक है, वेद थे, पुराण थे, जो भी चीज़ें थीं, उनको डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर दिया। जो चीज़ें बच गईं वो आज आपके सामने है। तो उस समय भी ये चीज़ें बुक्स के रूप में नहीं थीं, किताबों के रूप में नहीं थीं। कपड़े पर लिखा जाता था, बाकी भोजपत्रों पर लिखा जाता था और उनकी सिलाई करके उनको बुक के रूप में बनाया जाता था। तो लगभग फिफ्टीन हंड्रेड के।
1554 की बात है, सिक्सटीन सेंचुरी में जब प्रिंटिंग प्रेस का इन्वेंट हो गया, उसके बाद बाइबिल के साथ साथ और भी बुकें छपने लगी, तो फिर ये सारी बुकें रिकलेक्ट की गई, इनको फिर से रीडिज़ाइन किया गया, जो आज हम और आप पढ़ते हैं। इसके बाद इसमें आगे बताया जा रहा है कि जो भी बुक्स या जो भी लिखा हुआ हम हमको मिडिल पीरियड का मिलता है, उसी से उनको लिटरेरी सोर्स कहा जाता है और उसी से हमें जानने को मिलता है कि उस टाइम में हुआ क्या था और एक्चुअली क्या बात थी। बहुत सारे ऐसे आपके राइटर्स रहे हैं जो 1200 से लेकर के और 14 1500 तक, यानी जब तक तुर्क थे, जब तक मुग़ल थे, जब तक दिल्ली सल्तनत थी, तो उनके साथ रहते थे। कुछ कोर्टियर राइटर भी रहते थे जो उनके दरबार में रहते थे, उन्होंने उनके बारे में लिखा, मुग़ल बादशाहों के बारे में या मुग़ल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में लिखा। हालांकि एक चीज़ और इसमें है कि ये जो लिखे गए वो अपने बादशाह के एडमायर में लिखे गए, प्रशंसा में लिखे गए, तारीफ़ में लिखे गए। तो ये जो लिटरेरी सोर्सेज पाए जाते हैं उनमें बायस होने का भी खतरा रहता है। बायस मतलब होता है कि अब जो ये राइटर होते थे वो कोर्ट में रहते थे, दरबार में रहते थे, तो जो राजा इनका अच्छा ख्याल रखता था, जो मुग़ल बादशाह इनका अच्छा ख्याल रखता था, तो ऑब्वियस सी बात है, नेचुरल सी बात है कि उनके बारे में अच्छा ही लिखेंगे। यानी ट्रू चीज़ें कम पाई जाती थीं और बनावटी चीज़ें ज़्यादा लिखी जाती थीं। ठीक है, तो लिटरेरी सोर्सेज जो होते हैं उनसे हमें बहुत से टाइप की इंफॉर्मेशन तो मिलती है, लेकिन ये टेस्टिफाई है कि नहीं, ये बायस हो सकते हैं, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। अब यहाँ Medieval period के कुछ राइटर्स के नेम दिए गए हैं, जैसे अल मसूदी, अल बरूनी और इब्न बतूता। तो जो अल मसूदी थे ये 957 में India आए थे, ये अरब ट्रैवलर थे और उन्होंने जो है कि उस टाइम के सुल्तान्स के बारे में या जो भी लोग थे उनके बारे में लिखा हुआ है। फिर उसके बाद से अल बरूनी का नंबर आता है। अल बरूनी आए 124 में India आए और 1030 तक यहाँ रहे। ये मोहम्मद गजनी के साथ आए थे। जब गजनी ने India पर अटैक किया तो ये उनके साथ आए थे। उन्होंने एक बुक लिखी थी तहकीक ए हिंद, जिसमें उस समय के मोहम्मद गोरी के समय के India के बारे में इन्होंने पूरा डिस्क्राइब किया है। फिर उसके बाद से इब्न बतूता का नंबर आता है। ये 1333 में आए थे और 1347 तक India में रहे। तो ये मोरक्को के ट्रैवलर थे और ये मोहम्मद बिन तुगलक के समय India आए थे। ठीक है, उन्होंने इनको खरीद लिया था, इब्न बतूता को मोहम्मद बिन तुगलक ने खरीद लिया था, खरीद करके ले आए थे। तो ज्योग्राफिकली, इकोनॉमिक और सोशल कंडीशन जो India की थी मोहम्मद बिन तुगलक के समय, उस समय की जानकारी, इंफॉर्मेशन इनके बुक में हम ले सकते हैं।
फिर उसके बाद से ये जो डोमिंगो पेस हैं और विलियम हॉकिंस हैं, ये सिक्सटीन सेंचुरी के के समय आए थे, फिफ्टीन हंड्रेड के बाद ही आए थे। तो इन्होंने ब्रिटिश India के बारे में, ब्रिटेन का जब India पे कब्ज़ा हो गया तो उस हिस्ट्री के बारे में इन्होंने लिखा है। तो उससे यहाँ फ़िलहाल कोई हमें मतलब नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे मिडिल Medieval period के बारे में पढ़ रहे हैं। तो अल मसूदी, अल बरूनी और इब्न बतूता ये इस रेफरेंस में इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। आपकी इस बुक में पेज नंबर थ्री पर आगे बढ़ते हैं तो इसमें कुछ इम्पॉर्टेंट Medieval लिटरेचर दिए गए हैं जिनको आपके लिए जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। इन सभी बुकों से हमें Medieval period के बारे में यानी 800 से लेकर के और 12 या 1300 तक के टाइम की इंफॉर्मेशन मिलती है। कल्हड़ ये जो राइटर थे उन्होंने राज तरंगिणी लिखा है, इसमें उन्होंने कश्मीर के डायनेस्टी का डिस्क्राइब किया है, कश्मीर में कितने राजा रहे हैं इनके बारे में इनके बुक से जानकारी हमें मिलती है। अलबरूनी है, अलबरूनी ने तारीख़ हिंद बुक में, ठीक है, लगभग वन थाउजेंड के आसपास के India का वर्णन किया है। चंदा बरदाई, चंदा बरदाई जो थे ये एक इंडियन राइटर थे। इन्होंने पृथ्वीराज रासो नाम की बुक लिखी जिसमें पृथ्वीराज चौहान के बारे में हमें डिटेल में पढ़ने को मिलता है। अमीर खुसरो थे, इन्होंने तारीख़ अलाई लिखा। अमीर खुसरो ये विदेशी थे, ये हमारे कंट्री के तो थे नहीं, तो इनकी बुक से भी हमें उस ज़माने की India के बारे में पढ़ने को मिलेगा। बाबर ने अपना ऑटोबायोग्राफी लिखा तुज़ुके बाबरी, जो कि फ़ारसी भाषा में था, ठीक है, उसमें बाबर ने अपने टाइम की India के बारे में लिखा है। फिर मिनहाज अश सिराज, ये तो आपने पढ़ा ही है। ज़ियाउद्दीन, इन्होंने तारीख़ ए फिजरू शाही लिखा, इसमें फ़िरोज़ शाह के बारे में इन्होंने वर्णन किया था। बर्नी, जो बर्नी आपके थे, बर्नी ने इन्होंने लिखा फतवा ए जहाँदारी, तो इसमें भी मुगल्स के बारे में हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। अबुल फजल, जिन्होंने अकबरनामा लिखा, तो अकबरनामा का एक दूसरा नाम आईन अकबरी भी है। तो अकबरनामा में आपको टोटल अकबर के बारे में इंफॉर्मेशन इन्होंने अबुल फजल ने इसमें दी है। फिर सूरदास ने सूरसागर लिखा, उसमें भी आपको उस टाइम की India के बारे में पढ़ने को मिल जाएगा। और मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत लिखा, तो पद्मावत में भी अब Medieval period की India की बातें आपको पढ़ने के लिए मिल जाएंगी। उसके बाद से Medieval period के बारे में जानने के लिए हमें और सोर्सेज की बात करें तो आपका आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी इम्पॉर्टेंट है। आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज का मतलब ये होता है कि सपोज़ कर लो कहीं कोई कंस्ट्रक्शन काम हो रहा है और ज़मीन खोदी जा रही है, ज़मीन को माइन किया जा रहा है और कोई स्ट्रक्चर वहाँ निकल आया। जब खुदाई होती है, जब ज़मीन खोदी जाती है किसी वर्क के लिए, सपोज़ कर लो फैक्ट्री बन रही है, कोई चीज़ बन रही है, तो जब गहरा हम ज़मीन खोदते हैं तो पता चलता है कि नीचे कुछ निकला हुआ है।
तो ऐसे ही बहुत सारी खोजें हुई हैं, बहुत सारी खुदाइयाँ हुई हैं, एक्सकेवेशन हुए हैं, जिनसे हमें पुरानी चीज़ों के बारे में पता चला है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो आपके इंडस वैली सिविलाइजेशन के टू इम्पॉर्टेंट सिटीज़ हैं, उनको भी, उनके बारे में भी ऐसे ही पता चला था। जब पेशावर में रेलवे रेलवे लाइन बिछाने का काम हो रहा था तो 1921 के आसपास, तो जो मज़दूर वहाँ काम कर रहे थे, जो ज़मीन की खुदाई कर रहे थे, उनको कुछ पुराना स्ट्रक्चर मिला था। फिर बाद में जब आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट वहाँ पे गया तो पूरा का पूरा सिटी ही निकल के सामने आया। तो इनको आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस कहा जाता है। साथ ही साथ जो उस ज़माने में मुग़ल के टाइम में या तुर्कों के टाइम में या दिल्ली सल्तनत में जो मॉन्यूमेंट्स बनाए गए थे, जो बिल्डिंग्स बनाई गई थी, तो उन बिल्डिंग से भी उस ज़माने के काफ़ी चीज़ों की जानकारी हमें हो जाती है। कौन से मटेरियल का यूज़ किया गया, किस डिज़ाइन से, किस स्टाइल से ये बिल्डिंग्स बनाई गई, ठीक है, कौन से पेंट का यूज़ किया गया, कौन से कलर का यूज़ किया गया, कौन से टेक्निक का यूज़ किया गया। तो उन सब चीज़ों के बाद, उन सब चीज़ों से, मॉन्यूमेंट से, बिल्डिंग्स से, ठीक है, महलों से, किलों से, जो फोर्ट होते थे, किले होते थे, उन सबसे भी हमें हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। और आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज से जो हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है वो इन्फॉर्मेशन हंड्रेड परसेंट करेक्ट होती है। इनमें बायसनेस का या डुप्लीकेट होने का कोई चांस नहीं रहता है। ठीक है, ये पूरी की पूरी इन पे भरोसा किया जा सकता है। ये इन्फॉर्मेशन आपकी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होती हैं। अब नेक्स्ट हेडिंग की तरफ बढ़ते हैं, जो कि आपका है emergence of a new social and political group. अब इसमें 700 से लेकर के और 1750 तक की बातें आपको जानने को मिलेंगी। तो मुस्लिम अटैकर्स का सबसे पहले जो अटैक हुआ India में वो 712 में होता है। 712 में जो अटैक होता है वो कासिम कासिम नाम का आदमी करता है और वो होता है सिंध पे। गुजरात का जो वेस्टर्न पार्ट है, जो अब पाकिस्तान में पड़ता है, उसको सिंध कहा जाता था। तो सिंध पे सबसे पहला अटैक मुस्लिमों ने किया। तो उस समय सिंध के जो राजा थे, जो दाहिर थे, जो कि एक हिंदू राजा थे, तो उनको हरा दिया गया, उनको मार दिया गया और सिंध पे अरबों का कब्ज़ा हो गया। मोहम्मद बिन कासिम ने वो अटैक किया था। उसके बाद से वन थाउजेंड के आसपास और इलेवन हंड्रेड के आसपास ये मोहम्मद गजनी ने, मोहम्मद गोरी ने बहुत सारे अटैक्स किए। तो गजनी ने या गोरी ने जो अटैक्स किए, तो उस अटैक्स का जो मेन आपका ऑब्जेक्टिव था वो India से पैसे, सोना चांदी लूट करके ले जाना था और अपने यहाँ इन्वेस्ट करके अपने यहाँ काम करना था। India पे रूल करने के ऑब्जेक्ट से, India पे कब्जा करने के ऑब्जेक्टिव से इन दोनों अटैकर ने अटैक नहीं किया।
मोहम्मद गजनी ने भी कई बार अटैक किए और गोरी ने भी कई बार अटैक किया। ठीक है, मोहम्मद गजनी ने सोमनाथ का जो मंदिर है उसको अटैक में तोड़ दिया और बहुत सारा वहाँ से धन लूट करके, सोना चांदी लूट करके वो ले गया। तो लूट के उद्देश्य से, पैसे इकट्ठे करने के उद्देश्य से इन्होंने इन्होंने अटैक किया था। तो जब मोहम्मद गोरी ने अटैक किया तो उस टाइम India में, दिल्ली में पृथ्वीराज चौहान नाम का राजा, जो हिंदू राजा था, वो राज्य कर रहा था। ठीक है, और जब मोहम्मद गजनी ने अटैक किया गुजरात पे, तो उस समय भीम नाम का एक राजा था, जो पहले अटैक में तो भीम ने उसको हरा दिया, मोहम्मद गजनी को भीम ने हरा दिया और गोरी को भी हरा दिया हरा दिया था, लेकिन बाद में सेकेंड अटैक में वो भी हार गया। ठीक है, मोहम्मद गोरी ने जब अटैक किया तो 1192 में, थोड़ा आपकी बुक में डिटेल नहीं दिया, मैं डिटेल बता देता हूँ। 1192 में मोहम्मद गोरी ने दिल्ली पर अटैक किया, पृथ्वीराज चौहान ने उसे बुरी तरीके से हरा करके वापस भेज दिया। फिर 1194 में दूसरे टाइम जब इसने मोहम्मद गोरी ने अटैक किया तो उस टाइम पृथ्वीराज चौहान हार गए। क्यों हार गए? क्योंकि पृथ्वीराज चौहान के जो फादर इन लॉ थे, जो ससुर थे जयचंद, ठीक है, उन्होंने मोहम्मद गोरी का साथ साथ दिया था। मोहम्मद गोरी का साथ इसलिए दिया था क्योंकि उनकी लड़की संयोगिता से पृथ्वीराज चौहान ने ज़बरदस्ती शादी कर ली थी। संयोगिता तो तैयार थी शादी करने के लिए, लेकिन जयचंद नहीं तैयार थे शादी करने के लिए, क्योंकि जयचंद और पृथ्वीराज चौहान में पटती बिल्कुल भी नहीं थी। तो इस वजह से जयचंद ने मोहम्मद गोरी का साथ दिया और ये जयचंद गढ़वाल गढ़वाल वंश के आपके राजा थे। तो अपने लोग जब धोखा कर देते हैं तो हारना तो तय था। तो उसको तराइन वार कहा जाता है। 1194 में मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया और धीरे धीरे सभी छोटे छोटे राजाओं को हराता गया और दिल्ली पर उन्होंने उसने कब्जा कर लिया। तो मोहम्मद गोरी के कब्जे के साथ ही दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हो जाती है, जिसमें मोहम्मद गोरी ने दिल्ली पर कब्जा किया। उस टाइम दिल्ली के आसपास के इलाकों में राजपूत, सिख, मराठा, अहोम, जाट और कायस्थ, ये आपके इंडियन जो राजा थे, जो इंडियन ओरिजिन के राजा थे, उनका राज्य हुआ करता था। तो बाद में चल कर के इन राजाओं से भी जो आपके मोहम्मद गोरी थे, मोहम्मद गोरी तो कुछ दिन यहाँ रहने के बाद से चला गया वापस। मोहम्मद गोरी के बाद जो उसके गुलाम थे, ठीक है, उनसे और भारत और इंडियन जो राजा थे, बाकी जो भी मैंने आपको बताया, सिख, राजपूत, मराठा, अहोम, जाट और कायस्थ, इन सबसे बाद में स्ट्रगल होता रहा, वार होता रहा और बहुत सारे संघर्ष हुए।
अगली हेडिंग आपके इकोनॉमिक चेंजेस। तो इकोनॉमिक चेंजेस में जब दिल्ली पे, ये सल्तनत पे जब तुर्कों का, मोहम्मद गोरी तुर्क था, तुर्कों का कब्ज़ा हो गया, तो उन्होंने चीज़ों को अपने हिसाब से चेंज करना स्टार्ट किया। उससे पहले उससे पहले जो भी रेवेन्यू का सिस्टम था, एग्रीकल्चर करने का सिस्टम था, या टैक्स के कलेक्शन का सिस्टम था, ठीक है, मालगुजारी जिसे कहा जाता है, टैक्स को कलेक्ट करने का सिस्टम था, वो इंडियन किंग ने, राजाओं ने, हिंदू राजाओं ने अपने हिसाब से बनाए थे। फिर ये जब दिल्ली सल्तनत पे मोहम्मद गोरी का कब्ज़ा हो गया तो उन्होंने अपने हिसाब से चीज़ों को चेंज कर दिया, ठीक है। टैक्स कैसे पे करना है, किसको पे करना है, किसको नहीं पे करना है, ठीक है। ज़मीन का जो मेजरमेंट है वो वो चेंज कर दिया गया और इंडियन लैंग्वेज की जगह पर्शियन लैंग्वेज को ला दिया गया, ठीक है। और पर्शियन कल्चर में जो भी चीज़ें होती थीं, इस्लामिक कल्चर में जो भी चीज़ें होती थीं, उनको ला दिया गया, ठीक है। स्पिनिंग का, व्हील करने का, वीविंग करने का, ठीक है, ये सारी चीज़ों में चेंजिंग कर दी गई। उसके बाद जो अगली हेडिंग है आपकी रीजन टू एम्पायर में, इसमें एक आपका एरिया पड़ता है यूपी में कन्नौज, जो आज आपका कन्नौज नाम है, ठीक है। तो उस टाइम यूपी नाम नहीं हुआ करता था। तो ये जो यूपी का जो कन्नौज था उस टाइम में, जिसका यूपी अभी नाम नहीं था लेकिन कन्नौज नाम था, तो ये क्या था, गंगा और यमुना रिवर के बीच में पड़ता था। तो ये एरिया बहुत ही फर्टाइल था, यहाँ पे एग्रीकल्चर वगैरह बहुत अच्छे से होता था। तो उस कन्नौज पे कब्जे को लेकर के, ठीक है, ट्रिपेटाइट स्ट्रगल नाम का एक चला, ठीक है। यानी तीन साइड थे, एक आपके पाल थे, दूसरे प्रतिहार थे, तीसरे आपके राष्ट्रकूट थे। पाल वंश के राजा थे, प्रतिहार वंश के राजा थे और राष्ट्रकूट वंश के राजा थे। इन तीनों राजाओं में, तीनों जो है कि राज्यों में, स्टेट्स में कन्नौज पर कब्जे को लेकर के, कन्नौज पर अधिकार को लेकर के बराबर लड़ाइयाँ होती रहीं, बराबर लड़ाइयाँ होती रहीं इनको लेकर के, फिर ठीक है। फिर साउथ इंडिया में जो चोल थे, ठीक है, राजेंद्र चोल का नाम आप नाम आप लोगों ने सुना होगा, बहुत ही बहुत ही पावरफुल वो राजा थे, सबसे महान राजा थे। तो चोल वहाँ पे बहुत पावरफुल थे। चोलों ने अपना business south south east Asia में और चाइना से ये कर कर रखे थे। तो चाइना से और साउथ ईस्ट एशिया के कंट्रीज से जब ये बिजनेस करने लगे तो ये बहुत ही पावरफुल हो गए, बहुत ही ये धनी हो गए, बहुत ही रिच हो गए, ठीक है। नॉर्थ इंडिया में और डेक्कन में आपके बहुत सारे ऐसे साउथ इंडियन राजा थे जिनका बाद में चल कर के मुग़लों से बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई।
उसके बाद से जब दिल्ली सल्तनत के जो सुल्तान या मुग़ल जो राजा होते थे, धीरे धीरे जब हिंदू चीज़ों को कंट्रोल करना शुरू किया और यहाँ के त्यौहार फेस्टिवल्स को, यहाँ के रिलीजियस बिलीफ्स को जब बंद करना शुरू किया या जब उस पर अटैक करना शुरू किया, क्योंकि उनको अपना जो रिलीजन था, उनका जो इस्लाम रिलीजन था, उसको फैलाना था। इस्लाम को India में क्या करना था कि बढ़ाना था, क्योंकि वो तो इस्लामिस्ट थे और उसी को मानते थे, तो उनको इंडियन चीज़ों से बहुत नफ़रत थी। तो जब करना चालू किया तो यहाँ के जो संत महात्मा थे, जो साधु थे उस टाइम, उन्होंने इस चीज़ का विरोध किया। तो एक भक्ति मूवमेंट चला, ठीक है। जब उस टाइम मंदिर तोड़े जाने लगे थे और मंदिरों पे कब्ज़ा किया जाने लगा था, तो यहाँ के लोग, लोगों का को बहुत हर्ट हुआ कि भाई मंदिर तोड़े जा रहे हैं, जो हिंदू से रिलेटेड जो रिलीजियस प्लेसेस थे उनको हटाया जा रहा है और वो अपने लिए मस्जिदें बना रहे थे। तो ये सब देख के उस टाइम के जो इंडियन लोग थे उनको बहुत दुख होता था। तो उन्होंने उसके विरोध में अपने भगवान को याद किया और भक्ति मूवमेंट चलाई। अच्छे से अच्छे रिलीजियस पोइट्री लिखी गई, रिलीजियस नॉवेल्स लिखे गए, ठीक है, और ये भक्ति मूवमेंट चला। तो ये भक्ति मूवमेंट आपका नॉर्थ India में भी चला और साउथ India में भी चला, बहुत ज़बरदस्त ये मूवमेंट चला। फिर उसके बाद से कुछ मुस्लिमों में जो लिबरल थे, ठीक है, जो वहाँ उनके साधु संत जो थे, उनको सूफ़ी कहा जाता था। तो जो सूफ़ी थे, बाद में सूफ़ियों ने भी, ठीक है, इस ट्रेंड को अपनाया और उन्होंने भी अपने खुदा, अपने अल्लाह को याद किया। तो वो इतने ऑर्थोडॉक्स नहीं थे, वो इतने कट्टर नहीं होते थे जितने कि मुस्लिम रूलर होते थे। अब इसी के साथ ये चैप्टर आपका फिनिश होता है। अब आते हैं exercise पे। आपकी बुक में जो exercise ए है, choose the correct answer and fill in the blanks, उसमें जो फर्स्ट वाला है लिखा है the early medieval period saw the emergence of, तो इसमें होगा ऑल ऑफ these, ठीक है। नंबर टू पे आते हैं, the Persian wheel is related to, तो इसका होगा आपका इरिगेशन, ठीक है। थर्ड पे आते हैं, the late medieval period spans between, तो लेट आपका ये इसमें ए सही आपका होगा, thirteen to eighteen century, A वाला इसमें सही है। और जो फोर आपका है Al Biruni came to India with, तो ये तो बहुत ईजी है, इसका होगा आपका मोहम्मद गजनी, ठीक है। फिर बी पे आ जाए मैच द कॉलम में, इसमें जो लिखा है आपका तारीख अल हिंद, तो इसको आप मैच कर दीजिए किससे, तो अल बरूनी से। पृथ्वीराज रासो किससे मैच होगा, चंद्रबरदाई से। सूरसागर किससे मैच होगा, सूरदास से। आईने अकबरी अबुल फजल से। और पद्मावत को आप मैच करेंगे मलिक मोहम्मद जायसी से, ठीक है।
सी वाला जो exercise आपका है ट्रू फॉल्स में, उसमें फर्स्ट वाला आपका फॉल्स है, सेकंड वाला आपका ट्रू है, थर्ड वाला आपका ट्रू है, फोर्थ वाला आपका ट्रू है और फिफ्थ वाला जो आपका है the idea of Bhakti emerge during 500 BCE, ये आपका फॉल्स है। ठीक है, क्योंकि भक्ति जो मूवमेंट आपका हुआ था वो मिडिल Medieval period में हुआ था। इसमें लिखा है कि फाइव हंड्रेड बी सी ई, तो जीसस क्राइस्ट के पहले नहीं हुआ था, उसके बाद हुआ था। ठीक है, तो स्टूडेंट्स उम्मीद है आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा और exercise की प्रॉब्लम भी आपकी दूर हो गई होगी। अगर आपको मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो, आपको पसंद आई हो, तो video को लाइक करिए, शेयर करिएगा और कमेंट ज़रूर करिए। कमेंट करके अपनी बातें आप बताएंगे और जब आप कमेंट करेंगे तो अपने सिटी का नाम आप ज़रूर लिखिएगा ताकि मैं जान सकूं कि आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। मिलते हैं आपसे history के सेकेंड चैप्टर के एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, सेफ रहिए, मस्त रहिए।